हेलो एवरीवन, मैं Nutan refrigeration private limited company की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं soda machine parts related related का वीडियो। soda machine के अंदर जितने जितने पार्ट्स यूज होते हैं सब एक एक करके मैं आज आपको दिखाऊंगा। मशीन के अंदर अलग अलग पार्ट्स यूज हो, होते हैं, जैसे कि ये है कनेक्टिंग। आप देख सकते हो ये कनेक्टिंग का काम है सिरप टैंक के ऊपर लगाने का, इससे फ्लेवर ऊपर आएगा। ये है soda machine में लगता है सर्किट, यानी कि पीसीबी है। आप देख सकते हो soda machine के अंदर जो जो पार्ट्स यूज होते हैं सब हमारे पास रेडी स्टॉक में रहता है। ये सेंसर है जो मशीन के अंदर कार्बोनेट के अंदर यूज होता है। ये टैंक रहता है कोका कोला कंपनी का, आप देख सकते हो कितना स्टॉक है हमारे पास। ये जो टैंक रहता है ब्रांडेड न्यू टैंक रहता है, जिसमें एक साल का वारंटी आता है, उसका भी स्टॉक हमारे पास रेडी में रहता है। चार टाइप के अलग अलग टैंक रहते हैं हमारे पास, आप चारों चार देख सकते हो। यह है प्लास्टिक का टैंक, फूड ग्रेड प्लास्टिक में रहता है। यह है विदाउट रबर, यानी कि ऊपर एसएस का हैंडल रहता है, पूरा एसएस का टैंक रहता है, इसका भी एक साल का वारंटी आता है। ये टैंक है Coca Cola Coca Cola company का टैंक। ये है इसके अंदर with rubber brand new tank, इसमें भी एक साल का वारंटी रहता है। चारों टैंक अलग अलग रहता है। और soda machine के अंदर ये जो पाइप यूज होती है food beverage made in in Canada की फूड ग्रेड पाइप रहती है पूरी। और मशीन के अंदर आप देख सकते हो अलग अलग टाइप के रेगुलेटर रहते हैं। यामाटो परफेक्ट है, यामाटो हैवी है, मितासु है, मैकवेल है, टेपराइट है, ऑर्चिड है, अलग अलग कंपनी के अलग अलग रेगुलेटर रह, रहते हैं। ये है पूरा सिरप कॉइल, ये देख सकते हो आप सोडा पानी सेट, ये देख सकते हो आप सिरप कॉइल, ये देख सकते हो आप मैंगो कॉइल। मशीन के अंदर अलग अलग कार्बोनेट रहते हैं, जैसे कि ये है चार इंच का कार्बोनेट, ये है आठ इंच का कार्बोनेट। ये मशीन के अंदर bottling plant में यूज होता है कैपिंग मोटर, बॉटल कैप करने के लिए। इसमें भी तीन अलग अलग साइज रहता है, आप देख सकते हो तीनों साइज है हमारे पास, एक दो और तीनों। कोई ये एल्यूमिनियम वाइंडिंग है, ये दोनों कॉपर वाइंडिंग है। मशीन के अंदर जितने जितने रेगुलेटर यूज हो, होते हैं आप देख सकते हो, जैसे कि ये मैकवेल, ये यामाटो, ये लैंसर का रेगुलेटर, ये लिंक्रो का रेगुलेटर और ये है टेपराइट का regulator, made in Mac made in USA.
मशीन के अंदर अलग अलग टाइप के वाल यूज होते हैं, जैसे कि Lancer duplicate, Lancer original, Lancer, और ये आप देख सकते हो एक स्टील का जो रहता है वो पूरा रहता है कॉर्नोलियस। मशीन के अंदर अलग अलग टाइप के मैंगो टाइप रहते हैं, जैसे कि ये टेपराइट है, ये क्रोमी है, ये लिंकरो का वाल है और ये ऑर्चिड का वाल है। और भी सारे मशीन के अंदर स्पेयर पार्ट। यह है सरफ्लो का पंप, आप देख सकते हो। यह है रोटो का पंप जो मेड इन इटाली रहता है। यह है copper pipe, copper pipe made in Vietnam है। कॉपर पाइप में भी अलग अलग साइज रहता है, इसमें 2.2 केजी से लेके साढ़े तीन केजी तक अलग अलग वेट रहता है। यह है मेड इन मैक्सिको का पंप जो मैंने आपको दिखाया। यह है इमर्सन कंप्रेसर। इमर्सन कंप्रेसर का हमारे पास डीलरशिप है। इमर्सन में जितनी जितने कंप्रेसर की रेंज है four six one, triple four, five double one, five one three, four two three, four one five, अलग अलग सीरीज है। टोटल हमारे पास रेडी स्टॉक रहता है। आप देख सकते हो इमर्सन के सारे कंप्रेसर हमारे पास रेडी स्टॉक है। और ये मशीन के अंदर जो यूज होता है क्लैंप 11.3, और दूसरा जो रहता है स्टॉक यह है 13.3, यह है 170, 170 नंबर का क्लैंप, सबसे बड़ी साइज। Soda machine के अंदर अलग-अलग मोटर लगती है, आप देख सकते हो अलग-अलग टाइप की, अलग-अलग ब्रांड की अलग-अलग मोटर रहती है। यह है छोटी मोटर और यह है मेड इन इटाली सिस्मी कंपनी की मोटर, यह है हिमसन की मोटर और यह है मैराथन की मोटर। यह है एलजी के कंप्रेसर जो फ्रीज है, डीप फ्रीजर है, वाटर कूलर है, बॉटल कूलर है, अलग-अलग छोटे रेफ्रिजरेटर इक्विपमेंट है उसके अंदर लगते हैं। यह है मशीन में जो यूज़ होता है CO2 सिलेंडर, जो हम सिलेंडर भी कस्टमर को यहाँ से सप्लाई करते हैं।
हमारे पास रेफ्रिजरेशन रिलेटेड यानी कि Soda bottling machine है, soda machine है, मारुति वान soda machine है, bottling plant है, Softy machine है, candy plant है, तमाम रेफ्रिजरेशन इक्विपमेंट के सारे स्पेयर पार्ट आपको हमारे यहाँ से मिल जाएंगे। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हम आपको आने वाली रेफ्रिजरेशन प्रोडक्ट के बारे में और जानकारी दे सकें।